मेटू याद दिलाने का कि तुझ पर कृपा है बरस रही है तो मेरे लिए हर एक व्यक्ति मेरा पुराना प्रेम है मेरा पुराना रिष्टा है प्रीत पुरानी मेरी तेरी मगर अब ये बार मौका नहीं चोकना सेल फोन काम करना तो क्या होना पड़ता है पहले तो उसमें चार्ज चार्ज की जरूरत पड़ते हैं चार्ज होना पड़ता है और सिम कार्ड उसमें जरूरत है मानलो चार्ज है पूरा चार्ज जे फोन सिम कार्ड नहीं हो तो काम करता है क्या करेगा क्या ने, SIM card होना चाहिए charge भी होनी चाहिए फिर, range के अंदर रहना चाहिए, वो tower के पाव होना चाहिए, tower के range के अंदर तीनों चीज होो तो cell phone काम करता है न इसी तरह से जीवन सफल होना हो तो तीन चीज की जरूरत है क्या? एक तो सेवा दूसरा सत्संग और तीसरी बाते कृपा अब मैं यहाँ आने का एक ही मकसद है तुम्हें यह याद दिलाने का मेरा मकसद है मेरा मतलब यहाँ तुमको यह बताना है कि तुझ पर कृपा है, बरस रही है कृपा की कोई कमी नहीं है यह याद दिलाने के लिए मैं घुमता फिरता राओं सब जगे अब देखो यहाँ जितने संतों का चित्र यहाँ लगी है इन सब ने क्या बताया तुमें भगवान तुमारे अपने है, ईश्वर की कृपात तुझ पर है वही बात में दोराने आया हूँ तु यकीन कर, विश्वास कर इस बात पर तुझ पर बहुत कृपा है अब दो बातें तुमें करनी पड़े, मने रेंज के अंदर तुम हो मर दो बात तो तुमें करनी पड़े क्या चार्ज रखनी पड़ेगी सेल फोन को और सिम कार रखना पड़ेगा चार्ज क्या है? सत्संग तो मिल गया? सत्संग है फिर चार्ज कर सेवा हर एक व्यत्ती कुछ न कुछ सेवा के काम में जुट जाओ हाँ? सेवा के काम में हर एक को जुटना चाहिए जुटोगे सब? करोगे? कि सेवा करने से क्या होता है? समझो जिस व्यक्ती को जो चीज की जरूरत है तो उसको प्रदान करोगे तो उसकी आत्मत तुम्हें दुआ देगी और दुआ से तुम्हारा जीवन मजबूत होता है उसका हो वो जो भी हो करने वाले कोई है और जब भी मैं उनको याद करूँ है मेरा काम होता रहेगा होगा अच्छा ये बताओ कितने रोगों का अपना आपका काम हो रहा है यहाँ उठाना तो हम ड्यूटी दे रहे हैं ना आपके बराबर मी टू भी तुम्हारे पास कोई चॉइस ही नहीं है तुम क्या कर सकता हो आज तक कोई भी किसी के पास मैंने ऐसी चॉइस छोड़ा ही नहीं है जो भी हम को मिलते हैं वो यही बोलते हैं आपके लूटी है एकी तो है यहिवर कोई आसमान में नहीं बैठा यहिवर तेरे बीतर तुझके राप्त मा के रूप में है पर्मात्मा के रूप में है इसलिए आत्मा गुरू और परमात्मा में भेद नहीं जाना सब एक है बहुत बढ़िया यह संदेश सारा संसा सारी दुनिया में हर गड़ी हर ख्षन कुछ न कुछ हमको ग्यान की बात मिल रही है संदेश मिलता जा रहा है बस हमारा दिमाग चरा होश में आ जाए बेहोशी से हम निकल के आ जाए तो हमको ग्यान ऐसा बरसेगा कोई किताब नहीं पढ़ने की जरूरत है मैं तो किताब पढ़ता ही नहीं हूँ पढ़ता ही नहीं किताब मैं बस सब को पढ़ता हूँ इतने जितने बैठे आदमी को पढ़ता हूँ हर व्यक्ति इस संसार में इश्वर का रचाया हुआ एक अद्बुत कहानी है किताब है अपने में एक सुन्दर किताब है ठीक है ना तो अपनी मन को पढ़े और हमारे अपना मन को पढ़ने के बाद फिर हमारे चारों और जो लोग है उन सब को भी पढ़े वो आसान हो जाएगा तुमारे वीतर की आत्मा बहुत पुरानी है तुमारा जीवन तो पताने कितने सदियों से चल रहा है उसकी तरह भी थोड़ा सा ध्यान दो गए थोड़ा सा उसको खुराक देना वीचारे बहुत भूके मरे ध्यान करोगे तो वो जो जितना चित्त पर एक आगात होता है इंप्रेशन बनता है वो सब शांत होने लगेगा जिस स्लेट पर तुम लिखते चले जाओगे तो फिर बाद में कुछ नहीं समझ में आएगा उसमें बीच बीच में पॉंचा भी लगाना पड़ागे उसको स्लेट को पॉंचा लगाते की नहीं ब्लैक बोर्ड पर क्या करते हैं डस्टर लगाते की नहीं यही ध्यान है बीच बीच में डस्टर लगाओ अपने मन को साफ करो थोड़ी देर ध्यान में बैठो तीन चार पांच दिन साल में निकाल करके साधना सच्चन करो देखना फिर जीवन में क्या एक खूबी क्या चमतकार होता है मुझे सबसे अपना पन हमेशन लगता रहा है पदा ने सई यह गलत है मगर मैं क्या करूँ कोई मुझे गैर लगती नहीं कोई मुझे कोई नहीं लगता है कि मैं पहली बार इससे मुलाकत कर रहा हूँ हम लोग यहां आई कई बार मैं तो मुस्कुराता ही रहा हूँ तुम रोए हसे रोए हसे डाओ डाला डाओ करते रहे हो मगर अब यह बार मौका नहीं चूकना इस बार मुस्कुराते रहना मेरे लिए हर एक व्यक्ति मेरा पुराना प्रेम है मेरा पुराना रिष्टा है प्रीत पुरानी मेरी तेरी कोई नहीं बात नहीं है कितने बार हम लोग आई इस दुनिया में मुझे कुछ-कुछ पता है शेद तुम लोग भोल गया हो मैं यह नहीं कहूँगा मुझे सब पता है मगर कुछ-कुछ पता है जो तुम शेद नहीं चानते हो इस तरह खाए एक संकर्क लेके प्रसंद नहों के गर जाओगे क्या मैं उसका हूँ जिसका पुई दुनिया है इसलिए मुझे कोई कमी नहीं देर भले हो कोई अंधेरा नहीं और तुम इदी साधना करोगे थोड़ी थोड़ी सत्संग में तुम भाग लेते रहोगे मैं तुमको प्रामिस करूगा तुमें जीवन में किसी चीज की कमी नहीं आएगे चाहे तुमें उसमें लिख के दूँगा किस में बॉन्ड पेपर में लेखे रहाँ जीवन में तुमें कृपा प्राप्त है इसके लिए तुमें कुछ नहीं करना बस ये याद दिलाने के लिए तुमें आ रहा हूँ जा रहा हूँ बोल रहा हूँ तुमको ये बता रहा हूँ कि तुम्हें सब खृपा है इश्वर का कोई चीज की कमी नहीं होगी इस भरोसी से तुम आगे बढ़ो और प्रीत पुरानी मेरी तेरी मगर अब ये बार मौका नहीं चूकना झाले बार मौका नहीं चूकना